Hello everyone, good morning. तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं इस वीडियो में एक टॉपिक लेके आए हैं हम Rationalisation, ठीक है। तो Rationalisation पे बेस्ड हमने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिखा है, चार क्वेश्चंस है यहाँ पे, और ये चार क्वेश्चंस आप देख लीजिए। इस टाइप के क्वेश्चंस को जो रेशनलाइज करते हैं स्टूडेंट्स तो उसमें फंसते हैं, क्योंकि उसके पास जब इस तरह का क्वेश्चंस होगा, जैसे कि मान लीजिए फाइव बाय रूट टू प्लस सपोज ये यहाँ रूट फाइव है, तो जब जब इसके डिनोमिनेटर में सिर्फ दो ही टर्म होता है तो वो इजीली क्या करते हैं, यहाँ बीच में साइन चेंज कर देंगे, रूट टू अब माइनस रूट फाइव अब बाय फिर root two minus root five कर लेते हैं। मतलब इसके बीच वाला साइन को क्या करते हैं, वो चेंज करके रेशनलाइज कर लेते हैं। लेकिन यहाँ इसके डिनोमिनेटर में सब में क्या है, थ्री थ्री नंबर्स है, सब में थ्री टर्म्स है, थ्री टर्म्स है ना। तो अब किसके बीच का साइन चेंज करेंगे, अगर इसका ट्रिक आपको नहीं मालूम होता है तो फिर आप इसके इसका जो कैलकुलेशन होगा उसमें आप फंस जाइएगा, तब वो ठीक से रेशनलाइज नहीं हो पाएगा और आपका जो प्रोसेस है, आपका जो कैलकुलेशन है वो लेंदी हो जाएगा। तो इसी का सॉल्यूशन लेकर के अभी हम इस वीडियो में आए हैं, आपको कैसे करना है। और आपको देखिए जब भी थ्री टर्म्स होगा तो उसको दो बार रेशनलाइज करना होता है, लेकिन आपको प्रोसेस पता होना चाहिए कि दो बार रेशनलाइज हम कैसे करें, किस नंबर से मल्टीप्लाई करें, कहाँ पे साइन चेंज करेंगे। ये एकदम सिंपल है, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को ठीक से समझ आते हैं, देखते हैं, तो आपको फिर इस तरह के क्वेश्चंस में कभी दिक्कत नहीं होगा। तो Rationalisation यानी हिंदी में परिमेयकरण बोलते हैं। आखिर Rationalisation में करते क्या है, तो Rationalisation में हम लोग अगर कोई आ, real number होता है, जैसे ये real नंबर्स है ना, ये सभी real number है क्योंकि इसमें रेशनल और इरेशनल का कॉम्बिनेशन है। तो real number का जो डिनोमिनेटर, इसके डिनोमिनेटर में जो इरेशनल नंबर्स होता है उसको कुछ ऐसा प्रोसेस करके, कुछ ऐसा करिए कि ये जो इरेशनल नंबर्स है वो रेशनल में कन्वर्ट हो जाए। मतलब ये क्या है, ये आई फॉर इरेशनल है, ये किस में कन्वर्ट हो जाए, ये रेशनल बन जाए, ठीक है, इरेशनल बन जाए। तो इसी प्रोसेस को Rationalisation बोलते हैं। तो इसका जो Rationalisation का हमने और भी वीडियो से बनाया है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल अभी हम इस क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है Rationalisation की method से, उसको बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें से आपको हम एक क्वेश्चन बना के दिखा देते हैं, बाकी तीन आपको खुद बन जाएगा। और आ, बाकी तीन क्या, इस तरह का जितने भी क्वेश्चंस होंगे आपकी बुक में आप उसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन याद रखिए कि इसमें देखिए कितने सब में, सब में थ्री टर्म्स है, ठीक है, सब में थ्री टर्म्स है और जो इजीली बन जाएगा। इसका देखिए ट्रिक क्या याद रखना है आपको। पहला क्वेश्चन जो हम लिखते हैं यहाँ पे वो है three by three by root three plus root five और माइनस क्या है रूट टू, ये है ना, ये है।
देखिए इसमें आपको आ, आप तब तक ये माइंड में सेट करिए, ये माइंड में सेट करिए, जैसे इसके बीच में प्लस है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है माइनस है, यहाँ प्लस है माइनस है, यहाँ प्लस है प्लस है, दोनों जगह प्लस प्लस है। ये प्लस माइनस कुछ देर के लिए जब आप क्वेश्चंस को बनाइएगा ना, थोड़ा ध्यान से सुनिए, जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करिएगा, रेशनलाइज करने के लिए जाइएगा, तो कुछ देर के लिए आप ऐसा सोचिए कि ये प्लस माइनस है ही नहीं, ठीक है, प्लस माइनस कुछ भी नहीं है, कुछ देर के लिए आप सोच लीजिए, ठीक है। अब चलिए प्लस माइनस नहीं है, अब आप माइंड में ये सोचिए कि ये जो रूट थ्री है, ठीक है, ये तीनों नंबर रूट थ्री फिर रूट फाइव और रूट टू है ना, ये जो तीन नंबर्स है इन तीनों का आप स्क्वायर करिए माइंड में। चलिए जैसे इस तीनों का अगर इसका स्क्वायर करिएगा तो थ्री हो जाएगा, इसका स्क्वायर करिएगा तो फाइव हो जाएगा, और इसका स्क्वायर करिएगा तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? तो इसमें से तीन नंबर में से किस दो को ऐड करके, किस दो को ऐड करके तीसरे के बराबर हो जाएगा, तो तीन और पाँच को अगर हम जोड़ देते हैं, सॉरी थ्री और टू को, थ्री टू को क्या करते हैं, थ्री टू को जोड़ देंगे तो फाइव हो जाएगा। मतलब हमको रूट थ्री और रूट टू को एक साथ रखना है। जैसे इस रूट थ्री का स्क्वायर तीन होगा और टू रूट टू का स्क्वायर टू होगा, तो थ्री प्लस टू मिलकर फाइव हो जाएगा, इधर फाइव अकेले काम कर लेगा, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ पे रूट सेवन का स्क्वायर सेवन, रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स, तो सात और छः मिलके तेरह हो जाएगा और और रूट तेरह का स्क्वायर तेरह हो जाएगा। आपको बोले थे प्लस माइनस कुछ देर के लिए आप भूल जाइए, मतलब किस दो का स्क्वायर तीसरे के बराबर हो जाएगा, तो जो दो आपको जो जिस दो का स्क्वायर अगर तीसरे के बराबर हो जाता है, तीसरे के स्क्वायर के बराबर, तो उस दो को आप साथ में रख लीजिए। कहने का मतलब अगर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करें तो इसको हम ऐसे कर लेंगे। देखिए यहाँ रूट थ्री, ठीक है, रूट थ्री और माइनस रूट टू, इस दोनों को एक साथ कर लेते हैं। अब प्लस में रूट फाइव को हम यहाँ अलग से लिख दिए, कोई समस्या है? अरे इसको अलग अलग थोड़ा सा उसके जगह को प्लेस को चेंज कर लिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। रूट थ्री और रूट माइनस रूट टू बाद में है तो इसको साथ में ले लिए और रूट फाइव को लिख दिए, क्योंकि इसका इसका स्क्वायर करेंगे तो हमको रूट फाइव के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, बस, ठीक है, इतना। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है आपको रूट फाइव और रूट थ्री और रूट टू, तो यहाँ भी क्या होगा, रूट फाइव को अकेला रखेंगे और ये दोनों को साथ में कर लेंगे। यहाँ पे दो का स्क्वायर तो चार हो जाएगा और रूट तीन का स्क्वायर तीन हो जाएगा, सात का स्क्वायर सात हो जाएगा। तो इस दोनों को भी क्या करना पड़ेगा, साथ में रखना पड़ेगा। मतलब यहाँ जो यहाँ बनेगा, यहाँ हम इस दोनों में ब्रैकेट लगा लेंगे और इसको plus root plus root seven को ऐसे ही छोड़ देंगे। बात समझे, समझे कि नहीं? यहाँ पे क्या करना होगा, आ, यहाँ पे हम रूट फाइव को ऐसे ही छोड़ देते हैं, इसको अलग से इसके साथ लिख लेते हैं, ठीक है, इस तरह से कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे अब आपको बस वही प्रोसेस को अप्लाई करना है जो आप साइन चेंज करते हैं बीच में, क्योंकि रेशनलाइजिंग फैक्टर होता है, ठीक है। आर एफ इस सब के बारे में भी वीडियो हमने बनाया है। तो यहाँ देखिए अब सिंपली क्या करेंगे, three by root three minus root two, ठीक है, अब प्लस रूट फाइव जो है इसको लिख देते हैं। उसके बाद ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किससे होगा, root three minus root two, okay, इसके बीच में साइन चेंज करना है तो root five minus root five हो गया, उसके बाद root three minus root two, फिर माइनस रूट फाइव से। मतलब पहले देखिए मेन चीज था कि किस इसमें से हम इस तीनों में से किस दो को एक साथ रखें, किस दो को, तो ये तो पता चल गया ना कि root three minus root two को हम एक साथ रख लेंगे ब्रैकेट के अंदर, और उसके बाद रूट फाइव को अलग कर दिए। इसके बाद इसके बीच के साइन चेंज करके क्या किए, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। अब चलिए अब आपको क्या करना है, ये ऊपर में आ, इस थ्री से इस सबको मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो थ्री को हम लिख लेते हैं, ठीक है, ऐसे ही डाल करके देखिए ऐसे ही इसको ब्रैकेट में इसको लिख देते हैं। क्या है ना कि यहाँ आप आ, ये अगर मान लीजिए हम नहीं भी देते यहाँ पे तो कोई फर्क पड़ने वाला है, ये ऐसे कैसे ही हो जाएगा, root three minus root two और माइनस रूट फाइव हो जाएगा। तो root three minus root two, ठीक है, minus root five, three into लगा दिए, ठीक है, थ्री इंटू नीचे में, नीचे में अब इस पूरा को आप ए मानिए, इसको बी मानिए, इस पूरा को ए मानिए, इसको बी मानिए, तो A plus B, A plus B into A minus B हुआ कि नहीं, A plus B into A minus B, तो A square minus B square, तो ए के जगह हो गया आपको root three minus root two का स्क्वायर, ए स्क्वायर, ठीक है, ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, तो रूट फाइव का स्क्वायर। समझे बात कि नहीं समझे? समझे, इतना हो गया। अब चलिए अब इसको तोड़ना है आगे भी, ठीक, तो आगे तोड़ते हैं। इसके बाद क्या प्रोसेस, ऊपर में तो सेम टू सेम ऐसे लिखा जाएगा, three into root three minus root two और माइनस रूट फाइव हो जाएगा। नीचे देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर तोड़ लेते हैं, तो ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर जो है रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है, प्लस बी स्क्वायर तो रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा, और माइनस रूट टू ए और बी ये हो जाएगा ना। अरे ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B, तो A square plus B square दे दिए, अब माइनस टू माइनस टू ए के जगह रूट थ्री, बी के जगह माइनस रूट टू हो गया। और फिर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर, माइनस दे करके रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाएगा, ठीक है। ऊपर देखिए जरा, ऊपर में जो है three into root three minus root two और माइनस रूट फाइव, नीचे ये तीन और दो मिलके पाँच हो गया, माइनस टू रूट, अच्छा इसको जो है इसको माइनस टू है इंटू रूट टू, मतलब root two into root root three, तो रूट सिक्स हो जाएगा और माइनस फाइव हो जाएगा। देखिए प्लस फाइव माइनस फाइव ये कट गया, इसलिए यही काटने के लिए दो को हम एक साथ रखने के लिए कह रहे थे, बात समझे। अब यहाँ पे ऊपर में जो है, ऊपर में इस थ्री से मल्टीप्लाई ही कर देते हैं आप। चलिए ठीक है, देखते हैं बाद में, बाद में जब कॉमन निकालना होगा तो निकाल लेंगे। तो three root three minus three root two और माइनस थ्री रूट फाइव, सब में थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए। नीचे बच गया आपको माइनस टू रूट सिक्स। अभी भी Rationalisation अब खत्म नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि नीचे में अभी भी हमको इरेशनल नंबर्स बचा हुआ है। तो अब आपको सिर्फ रूट सिक्स को हटाना है, तो क्या करेंगे, सीधे ऊपर नीचे रूट सिक्स से क्या करना होगा, मल्टीप्लाई कर देना होगा सीधे। किससे? क्योंकि रूट सिक्स ही को ना रिमूव करना है, तो रूट सिक्स को रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो रूट छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस का Square Root हम आपको छः निकल जाएगा। तो ऊपर नीचे क्या करना है, रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो ऊपर नीचे रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो रूट सिक्स से इसको करिएगा तो क्या हो जाएगा, ऊपर में हो जाएगा आपको थ्री का तो बाहर रहेगा, रूट थ्री और रूट सिक्स तो रूट एटीन, ठीक है, माइनस थ्री और रूट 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 टू और रूट सिक्स मिलकर हो जाएगा रूट ट्वेल्व माइनस थ्री और रूट ये तीस हो जाएगा, ठीक है, ये तीस हो जाएगा। अब नीचे देखिए, नीचे जो है आपको ये मल्टीप्लाई होकर के माइनस टू इंटू छः और छः का हो जाएगा, सीधे छः लिख देते हैं। ओह देखिए आप थ्री से फालतू में मल्टीप्लाई कर दिए क्योंकि थ्री से यहाँ हम काट सकते थे, ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं अभी नहीं काटे हैं तो मतलब मल्टीप्लाई कर देते, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में निकाल लेते हैं। अच्छा ऐसा करते हैं ना कि ये जो थ्री है कॉमन, मान लीजिए इस सब में से थ्री निकाल करके हम थ्री से इसको काट सकते हैं, काट देंगे ना थ्री से निकाल के। अच्छा चलिए थ्री कॉमन ले लेते हैं सब में से, सब में से फिर से थ्री कॉमन ले लेते हैं। लेकिन एक चीज़ आप देखिए, थ्री कॉमन लेने के बाद जो है, थ्री कॉमन लेने के बाद जो है ये जो अट्ठारह है ये रूट एटीन बच जाएगा, माइनस रूट ट्वेल्व बच जाएगा और माइनस रूट तीस बच जाएगा, और नीचे में है माइनस माइनस ये आपको छः दूना बारह, तीन से काटेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा हमको इसको इधर इरेज करना होगा। अब ऊपर जो है, ऊपर बच गया हमको root eighteen minus root twelve minus root तीस और नीचे में माइनस रूट फोर। देखिए एटीन का Square Root को आप इसमें एटीन के अंदर में तीन गुने तीन गुने दो आप लिख सकते हैं ना, तीन तीन नौ दूना अठारह, तो उसमें से एगो तीन बाहर निकल जाएगा तो थ्री रूट टू बच जाएगा, यहाँ से आपको टू रूट थ्री बच जाएगा और ये रूट तीस का ऐसे ही रह जाएगा, समझे, और नीचे माइनस फोर हो जाएगा। अब माइनस जो नीचे में है, इस माइनस से आप ऊपर भाग दे दीजिए तो सबका साइन क्या होगा, सबका साइन बदल जाएगा। माइनस जो अगर रहता है, जैसे मान लीजिए छः बट्टा माइनस पाँच है तो माइनस ऊपर जाएगा तो इसका साइन बदल गया, यहाँ से माइनस ऊपर चल गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस इस जो प्लस में वो माइनस हो जाएगा और जो माइनस में वो प्लस हो जाएगा। तो मान लीजिए हम प्लस वाले को पहले लिख लेते हैं, तो उप, ये माइनस अगर ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये टू रूट थ्री ये हो जाएगा प्लस रूट तीस, ये माइनस में हो जाएगा थ्री रूट टू और नीचे में हो जाएगा चार, यही इसका आंसर हो गया। अब देखिए, अब इसका डिनोमिनेटर जो है ना वो रेशनल नंबर हो गया, क्या हो गया, रेशनल हो गया। इसका डिनोमिनेटर जो है अब वो रेशनल हो गया। ओके, तो लाइट भी कट गया है क्वेश्चंस के एंड होते ही। तो होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।